जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे गणित के 10 महत्वपूर्ण सवालों को डिस्कस करेंगे दोस्तों। और ये सभी सवाल दोस्तों bpsc tre 3, railway और एसएससी में पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, एक हाल की बीमाएँ 20 मीटर गुणते 12 मीटर की है, 4 मीटर भुजा वाली वर्गाकार टाइलों की संख्या बताइए जिससे फर्श को पूरा पूरा पाटा जा सके। तो दोस्तों यहाँ पे टाइलों की संख्या पूछ रहा है, तो कैसे निकालेंगे? टाइलों की संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, हाल का क्षेत्रफल लिखेंगे, क्योंकि दोस्तों हाल जो है बड़ा है तो इसको ऊपर लिखेंगे, और टाइल्स क्या है छोटा है तो लिखेंगे वर्गाकार टाइल का क्षेत्रफल, वर्गाकार टाइल का क्षेत्रफल। हाल का क्षेत्रफल दोस्तों कैसे निकालेंगे, लंबाई गुणते चौड़ाई हो गया। और वर्गाकार टाइल का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, भुजा गुणते भुजा, तो चार गुणते चार हो जाएगा, चार पंचे बीस और चार तिया बारह, तो पाँच में तीन का गुणा करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह आ जाएगा। तो दोस्तों वर्गाकार टाइलों की संख्या कितनी चाहिए, पंद्रह टाइल चाहिए, तो पंद्रह दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। दूसरा सवाल है दोस्तों, पाँच बटा आठ के पावर माइनस सात है और आठ बटे पाँच के पावर माइनस चार है, इन दोनों को गुणा करने पर कितना आएगा, कैसे लगाएं दोस्तों ध्यान समझिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम इन दोनों के पावर को प्लस में बना लेते हैं। तो पावर को दोस्तों प्लस में बनाने के लिए क्या करते हैं, इसके अंदर वाली संख्या को पलट देंगे। तो दोस्तों अंदर वाली संख्या पलटेंगे कितनी आ जाएगी, आठ बटा पाँच और पावर हो जाएगा प्लस में। इसी प्रकार दोस्तों इसको पलट देंगे, पाँच बटा आठ पावर हो जाएगा चार में। अब दोस्तों यहाँ पे पावर को अलग कर लेते हैं, आठ के पावर सात और बटा पाँच के पावर सात हो जाएगा। इसको भी अलग करेंगे, पाँच के पावर चार बटे यहाँ हो जाएगा आठ के पावर चार हो जाएगा। अब दोस्तों ऊपर देखिएगा आठ के पावर सात है और नीचे आठ के पावर चार है, कट जाएगा तो ऊपर बचेगा आठ पे घाटे तीन बचेगा बटे यहाँ पर देखिएगा दोस्तों पाँच के पावर सात है और यहाँ पाँच के पावर चार है, ये भी कट जाएगा, नीचे बचेगा कितना, पाँच के पावर तीन बचेगा। अब दोस्तों हम जानते हैं कि आठ पे घाटे तीन का मान कितना होता है, पाँच सौ बारह होता है, और पाँच पे घाते तीन का मान कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है। तो पाँच सौ बारह बटा एक सौ पच्चीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। तीसरा सवाल है दोस्तों, यदि दस बीस यक्स कामा चालीस एक समानुपात बनाते हैं तो यक्स का मान बताइए, कैसे लगाएंगे दोस्तों ध्यान समझिएगा। यहाँ पे जो दस है और बीस है, यक्स और चालीस, ये क्या बनाते हैं, समानुपात बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम समानुपात का चिन्ह लगा देंगे। अब दोस्तों इसको लगाने का सरल तरीका क्या है, अंदर वाली अंदर का संख्या गुणा करेंगे और बाहर वाली संख्या का बाहर से गुणा करेंगे। तो बीस गुणते एक्स लिखेंगे, बराबर चिन्ह लगाएंगे, बाहर वाली संख्या का गुणा कर देंगे, चालीस गुणते दस हो जाएगा, तो बीस एक का बीस, बीस दूना चालीस हो जाएगा। तो यक्स का मान कितना आएगा दोस्तों, दस दूना बीस आएगा। बीस दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है।
चौथा सवाल है दोस्तों, दो वृत्तों के क्षेत्रफल में उनचास अनुपात चौंसठ का अनुपात है, तो इनके परिधियों में अनुपात कितना होगा? तो दोस्तों परिधि का अनुपात निकालने के लिए सबसे पहले हम वृत्त की त्रिज्या में अनुपात पता कर लेते हैं। तो दोस्तों वृत्त का क्षेत्रफल में अनुपात दिया है, यहाँ पे ए वन बटा ए टू कितना दिया है दोस्तों, उनचास बटा चौंसठ दिया है। तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है दोस्तों पाई आर स्क्वायर होता है और बटे यहाँ भी लगेगा पाई आर स्क्वायर और बराबर कितना, उनचास बटा चौंसठ हो गया। पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। तो दोस्तों इसको हम लिख सकते हैं आर वन बटा are to का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, यहाँ हो जाएगा उनचास बटा चौंसठ। आर वन बटे दोस्तों are to का मान निकालेंगे, आर वन बटा are to बराबर करड़ी में हो जाएगा उनचास बटा चौंसठ। अब दोस्तों आर वन बटा are to का मान कितना आ जाएगा, उनचास का वर्गमूल कितना होता है, सात होता है, चौंसठ का वर्गमूल आठ, आठ होता है। अब दोस्तों इनकी परिधि में अनुपात पूछ रहा है, तो पहले वृत्त की परिधि क्या होगी, टू पाई आर वन, और दूसरे वृत्त की परिधि क्या होगी, टू पाई are to होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मान रखेंगे, यहाँ पे two pi two pi cancel हो जाएगा, बचेगा कितना, आर वन बटा are to बचेगा। तो दोस्तों आर वन बटा are to का मान कितना है यहाँ पे, सात बटा आठ है, तो इसको लिख सकते हैं सात अनुपाते आठ। तो वृत्त की परिधि में दोस्तों अनुपात कितना आएगा, सात अनुपाते आठ आएगा। पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। अगला सवाल है दोस्तों, यदि एक संख्या का सात बटा तीन परसेंट एक सौ सैंतालीस है तब वह संख्या बताइए। दोस्तों हम मान लेते हैं वह संख्या क्या है, यक्स है। यक्स का माने होता है गुणा, सात बटा तीन परसेंट का मतलब होता है सात बटा तीन परसेंट को दोस्तों बदलेंगे तो हर में गुणा हो जाएगा सौ का, बराबर कितना, एक सौ सैंतालीस हो जाएगा। सात से काट देंगे दोस्तों, सात दूनी चौदह, सात एक का सात हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना मिलेगा, इक्कीस गुणते सौ तिहैया तीन सौ हो जाएगा। अब दोस्तों इक्कीस में तीन सौ गुणा करेंगे, तीन एक का तीन, तीन दूनी छः, तो यक्स का मान कितना आएगा दोस्तों, छः हज़ार तीन सौ आएगा। तो पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। अगला सवाल है दोस्तों, एक पासे की फेंक में संख्या आठ प्राप्त होने की प्रायिकता बताइए। दोस्तों हम जानते हैं पासे में कुल कितने अंक होते हैं, छः अंक होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। पासे में दोस्तों कुल कितने अंक होते हैं, छः अंक होते हैं। अब यहाँ पूछ रहा है कि अगर हम पासे को फेंके तो संख्या आठ प्राप्त होने की प्रायिकता बताइए। जैसा कि दोस्तों पासे में आठ हो ही नहीं करता है, इसलिए इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगा। और दोस्तों पासे में कुल कितने फलक होते हैं, छः फलक होते हैं, तो छः से भाग कर देंगे और आठ दोस्तों आता है पासे में, नहीं आता है, तो जब नहीं आता है तो ऊपर क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। और जीरो बटा छः का मतलब कितना होता है, जीरो। इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। इसी प्रकार दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे एक पासे की फेंक में सम संख्या आने की प्रायिकता बताइए। तो दोस्तों पासे में जो है छह अंक होते हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो दोस्तों पासे में कुल छः फलक होते हैं, पहले छः से भाग कर लेते हैं। अब देखते हैं दोस्तों कुल कितनी सम संख्या होती हैं, एक सम संख्या, दो सम संख्या, तीन सम संख्या। तो दोस्तों तीन सम संख्या हुई तो तीन से ऊपर गुणा कर देंगे, इसी को हल कर लेंगे, तीन एक का तीन, तीन दूनी छः। तो दोस्तों एक पासे में सम संख्या आने की प्रायिकता कितनी होगी, एक बटा दो होगा। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, 300 व्यक्तियों के एक सर्वे में पाया गया कि 30 व्यक्ति क्रिकेट खेलते हैं। एक वृत्त चित्र में इस वर्ग का त्रिज्यखंड का कोण कितना होगा, कैसे लगाएंगे दोस्तों, ध्यान समझिएगा। यहाँ पे दोस्तों कुल 300 व्यक्ति हैं, जिसमें से 30 व्यक्ति क्या करते हैं, क्रिकेट खेलते हैं। तो दोस्तों 300 व्यक्तियों में से 30 व्यक्ति जो है क्रिकेट खेलते हैं। तो पूछ रहा है कि त्रिज्यखंड का कोण बताइए। तो दोस्तों हम जानते हैं पूरा कोण कितने अंश का होता है, 360 अंश का होता है। तो 360 अंश का यहाँ पे गुणा कर देंगे, इसी को सॉल्व कर लेंगे। एक शून्य इससे कैंसिल हो जाएगा, एक शून्य इससे कैंसिल हो जाएगा, तीन से तीन ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना दोस्तों, 36 डिग्री बचेगा। तो दोस्तों 36 डिग्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। अगला सवाल है दोस्तों, एक वृत्त का क्षेत्रफल 40 पाई स्क्वायर है, वृत्त की त्रिज्या के बराबर भुजाओं वाले वर्ग का क्षेत्रफल पाई के पदों में बताइए। कैसे निकालें दोस्तों, ध्यान समझिएगा। तो दोस्तों वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, जो कि दिया है दोस्तों 40 पाई स्क्वायर के बराबर है। तो दोस्तों यहाँ पे एक पाई एक पाई कैंसिल हो जाएगा, तो आर स्क्वायर का मान कितना मिलेगा, 40 पाई मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे हम आर का मान निकालें कितना हो जाएगा, करड़ी में 40 पाई हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे ये कह रहा है कि जो वृत्त की त्रिज्या है वो वर्ग की क्या है, वर्ग की भुजा के क्या है, बराबर है। तो वृत्त की त्रिज्या वर्ग की भुजा के बराबर है। अब वर्ग का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है दोस्तों भुजा गुणते भुजा होता है। तो भुजा का मान त्रिज्या के बराबर है और त्रिज्या का मान दिया है करड़ी में 40 पाई गुणते करड़ी में 40 पाई। तो दोस्तों दोनों को गुणा करें कितना आएगा, 40 पाई आएगा। तो 40 पाई दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा। पहला वाला इसका उत्तर मैच कर रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।